So hello guys, once again welcome back to our YouTube channel P.J.Lakse Classes and Facebook page P.J.Lakse Classes Guys, साम के 5 बच चुके हैं, सभी को गोड़ी हुने यहां दोस्तों, टाइम हो चुके है क्लास का, जो कि हमेशा आपके 5 बचे रहती है ESIC, D.S.B., RRB, RML, SGBJ, ZMCH और All India की जितनी भी बढ़ती हैं उन सभी के लिए जो important classes, उसकी classes number 70 आज रहने वाली है जो कि एक marathon class रहेगी, जिसमें 100 questions डील करेंगे और exam से पहले exam मानके जो class को आप handle करिएगा प्रतेक क्यूसन का answer अपनी copy में लिखती जाएगा 100 questions डील करेंगे और प्रतेक subject क्यूसन होंगे पूरा syllabus अधरी जो है पूरी class रहेगी, मतलब पूरा paper है, model paper मानकी चलिए अब जो कि बहुत ही ज़्यादा important आपकी exam के point of view से रहने वाला है और यह exam से पहले का exam में आपको पता चल जाएगा कि यदि आज ही exam हो जाए तो आपको जो है कितने number आ सकते हैं पूरा जो है वीडियो यानि पूरी class अबस से देखें, अपनी copy panel साथ में लेकर बैटे हैं और प्रतेक पहले से एक से लगागर 100 तक आप अभी से अपनी copy में अंक जो है वो लिक दीजिएगा क्योंकि पूरे 100 क्यूसन डील करने वाला टाइम कितना भी लग जाए ठीक है अच्छे से डील करेंगे जब अस तरीके से ऐसे नहींगे फालतू मतलब सिधा सिधा चला जाएगे तो चलिए आपना आज की class को सुरू करते हैं उससे पहले बता दूँ यदे आप कोई भी एक्जाम की कर रहे थे यारी चाहे एसाइसी हो इन सभी के लिए पीजे क्यूसन बैंक को आज ही खरी देजीगा पीजे क्यूसन बैंक को खरीने के लिए आप जो है हमें वाट्सप पर मेसेज करें फीजे क्यूसन बैंक को पूरी से लेबस कम्विट सेलबस के आदार पर और सभी सब्चेक्ट था, माइक्रो मैक्रो सारे सब्ज़्चेक्ट जो है इसमें अंक्लूडि चाहे तो हद मेरे टीम आपको दो मिनिट के अंतर नदर प्रोइड करवा देगी, ठीक है, तो 299 रूपे मात्र, और इसके साथ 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 HZPJ, RRB, GMCH, इसके साथ साथ E.S.I.C.O, D.R.E.S.B. के लिए हमने 654557, जी हाँ, क्योसन बैंक और ओल्ड पेपर ले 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 जो कि 10 मोडल पेपर, 140 रूपे मात्र में मिल जाएंगे आपको, एक्जाम से पहले 10 एक्जाम आप दोगे तो आपको confidence बहुत ही ज़्यादा हाई जाने वाला ठीक है, तो जल्दी से वाटसाप पर मेसेज कर दीजीगा, नमबर आपके सामने अभी मैंने लिख दी थे, एक से सो नमबर अपनी कोपी में आप जरूर लिख देना अभी से, क्योंकि आज का एक्जाम से पहले वाला एक्जाम रहन परता एक सब्जेक्ट एक क्यूसन इसमें इंक्लूड़ आपको मिलेंगे, आप बता देना कौन से सब्जेक्ट की नहीं है, ठीक है, नाइन सिक्स्ट नाइन पॉट से शुरू करते हैं, बहुत ही जबरतस क्लास रहने वाली है, तो पूरा क्लास के साथ जो है, आप सुरू पर वीडियो को लाइक शेयर करते हैं, कहां से क्लास रहे हैं, कौन से एक्जाम की कर रहे हैं, तयर ही फटापट से बता देजिए, चले, पहला क्यूसन आपके स्क्रीन पर यह रहा, मैच लिस्ट फर्स्ट विट लिस्ट सेकेंड एंड सेलेक्ट दा करेक्ट आंसर यूजि आपके दिये हुआ, A2, B3, C1, D4, A2, B1, C3, D4, इस हिसाब से अपन जैसे ये एक का पूछ पकड़ने हैं तो आपको समझ में आ जाएगा, चले, तो फटापर से सोचिएगा एक बार, जितने भी साथ यह एक बार लाइक कर दीजिए, ठीक है, लाइक कर दिया, चले, तो सबसे पहले फस्ट मुलार की बात कर लते हैं, तो जब भी बात आती है आपके फस्ट मुलार की, तो फस्ट मुलार जो है वो 6-7 साल में, ठीक है, याद रखना, 6-7 साल में फस्ट मुलार आ जाता है, ठीक है, उसके बात करें लेटरल इंसीजर की, तो लेटरल इंसीजर की बात करें तो 7-09 साल इसमें लगते हैं, कि बात में आते हैं कैनाइन, कैनाइन जो है 11-12 वारा साल में आते हैं, जो है गयारा से 12 साल भी ठीक है, यह ठीक है, यहां पर जो है आपके सामने A4, A4 इन दोनों में हैं तो पहले दो तो कट गए, ठीक है First 2 तो कट गए अब बचे हैं C और D अब A4 हो गया, B जो है वो 3 है, B3, तो B3 सिर्फ और सिर्फ C में ही है, कौन से में? C में ही है तो correct answer क्या चलाज़ेगा दोस्तों, C A4, B3 C1, D2, समझ में आगे? Very good, चलिए आगे बढ़ते हैं पहला क्यूसन, आपके सहीवा, गलत होगा बता दिएगा आप अपने कॉपी में लिखते जाएगा अगला क्यूसन, यह जो है पहले क्यूसन जो है, यह आ रहे है आपके anatomy or physiology से, ठीक है Which of the following fracture occur only in the scale of infant, बहुत जबर्दस क्यूसन है इसमें से कौन सा आपके fracture है जो की सिर्फ skull में होता है किसके infant के skull का fracture है gutter fracture, ring fracture, linear fracture या point fracture, comment box में भी answer देते जाए और अपने copy में लिखते जाए एक क्यूसन अल्रेड हो चुका, यह दूसरा anatomy physiology के क्यूसन सही है शुरगात में, तो फटापट से बताएगे copy में लिख देना फटापट से इसका answer फिर मैं बताता हूँ, वो answer आप पी से right या wrong लिखते जाएगेगा, ठीक है तो इसका सही answer जो सिर्फ और सिर्फ होने, खोपड़ी मोदा है कि इसके infant की scale में होने वाला fracture जो है, वो point fracture कहलाता है, कौन सा? point fracture, तो correct answer चला जाएगा, दोस्तों D आपने copy में क्या लेगा, वो भी देख ले दिया अगला question भी anatomy physiology से, function of cofer cell in liver is, बहुत जबर्द discussion, ठीक है cofer cell कहां पाई जाती है, यह भी पुछा जाती है यहां पर liver दे दिया साथ में, cofer cell liver में पाई जाती है, इसका function क्या है, phagocytic light tick secretary या absorption वाला function है, ठीक है, तो phagocytic काम करती है, क्या light tick काम करती है, secretary काम करती है, absorption का कौन सा काम करती है, cofer cell जो है, वो meiosis, synapsis occur during बहुत जबर्दस क्युशन है, ठीक है, meiosis की जो प्रकरिया होती है, synapsis जो होता है, वो कब होता है, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्युशन है, interface, pro phase, metaphase या sphase, synapsis की जो प्रकरिया होती है, यह आपकी meiosis क्या है, meiosis एक प्रकार का कोसिका का डिवीजन है, विवाजन है, division, कोसिका विवाजन, समसूत्री और अर्शूत्री जो है, meiosis और mitosis की जो होता है, synapsis जो है वो कब होता है, interface में होता है, pro phase में होता है, metaphase में होता है, anaphase में, telophase में, kis में होता है, ठीक है, आपके अपनी कोपी में क्या लेका, और comment box में फटा फटा पटा से लेकती जाएगा, सभी लोग, ठीक है, चले, next question के और बड़ते हैं, question of five, what is the largest part of the human brain, human brain का जो है largest part कौन सा होता है, mid brain, medulla oblongata, cerebrum, cerebellum, बहुत अच्छा question है, यह भी जो है आपके anatomy physiology सारे के सारे सब्जेक्ट आएंगे, 100 question होंगे तब तक ठीक है, पांचो question है, अपने copy में इस परकार से आप जो है, marking लगा जी एक दो तीन, चार पांच इस हिसाब से, पिछे लिग दीजी का, M लिग दो मी और यहां लिग दो class ठीक है, मेरे त्वारा, जो मैं बता रहा हूँ, आपने जैसे A लिगा, मैंने जैसे A बताया तो यह right हो गया, आपने जैसे B लिगा, मैंने सही अंसर C बता दिया तो यह wrong हो गया, इस हिसाब से अपना evaluation करते जाएं ठीक है, यह 5 questions आपके सामने, तो यहां पर largest part पूछा है human brand का, कौन सा होगा, फटाबर से comment box न बताएं और जो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, फटाबर से एक बार सभी लोग सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, और PJ Qution Bank को आपने अभी तक नहीं करीदा है, तो पूरे subject cover करने के लिए, मतलब आपके पूरी पूरी तैयारी को एकदम पुकता, मतलब आपका इस selection आइसी करने के लिए आप जो है, पीजे Qution Bank को आज ही करी लीजेगा, 9694654557, यह है WhatsApp नंबर, स्क्रीन सॉट लेके अपने copy में चापलो, कुछ लोग कहेंगे कि सर प्रमोशन बहुत करते, आपकी तैयारी की तो बात है ना दोस्त, इसलिए प्रमोशन भी करना पड़ता है, चले, तो यहां पर जो है Cerebrum correct answer, सबी लोगो गोगे एदम सही आंसर भी आ रहा है, C answer is correct, next question question number 6, question date देखने हैं तो थोड़ा जल्दी भी चलेंगे, what does corpus callosum connect the human brain, बहुत बड़ी है question, corpus callosum जो human brain में होता है, वो किसको जोड़ता है ठीक है, two optic lobs, bone and muscle को, two cerebral hemisphere को, two lobs of pituitary gland को, बहुत ही बड़ी है question, यह brand में पाए जयता है, तो यहां पर pituitary, bone and muscle, यह इनका तो कोई महतो ही नहीं ठीक है, तो यह cerebral hemisphere को जोड़ता है, two cerebral hemisphere, C, comment box में बता जाएगा, और अपने copy में लिखते जाएगा, जैसे जैसे 10 questions होगे, मैं आपको पूछता जाँगा, आपके करने सही है ठीक है, टेस्टरीज लांज किये, जिसको model paper के नाम से जान दे, SDPJ, DT, SSSP, इसके साथ आप ESIC और RRB के लिए, जिसको भी आप 9-6, 9-4, 6-5, 4-5, 5-7, इस पर WhatsApp मेसेज करके आज ही पा लिजीगा, 149 रुपे में 10 model paper मिले, जैसा आज में paper करवार हो न, आप सुरू से लेकर अंतक बने रहे हैं, जैसको भी चाहिए, model paper, क्यूसन, bank, old paper, ठीक है, अगला question, what does the corpus callosum connect हो गया था, C answer is correct answer, next question, Q7, human placenta is derived from, बहुत ही बड़ी है, human placenta जो है किसे derived निकिसे बना होता है, ठीक है, amnion से, corion से, या ellen toys and corion से, या फिर ellen toys से, बहुत ही बड़ी है question, ठीक है, तो किसे बना होता, फटाफट से answer दीजीगा, अपनी कोभी में साथ के बिचे लिग दीजीगा, आप answer क्या है, और इसके साथ साथ जो है, आपके comment box में भी सभी लोग answer देते जाएंगे, आज पूरे 100 question होने वाले दोस्तों, तो थोड़ा सा अपनी कुर्शियों की पेटी बांद के चलिएगा, और इसके साथ साथ प्रते question का answer comment box में देते जाएगा, नहीं तो मैं ठक जाओंगा, in the ER is carried by, बहुत बढ़ी है, अपके detoxification होता है किसका lipid drugs और other harmful compound होता है, वह किसके द्वारा होता है, साइटोक्रॉम D, साइटोक्रॉम F, साइटोक्रॉम BF, या साइटोक्रॉम P 450, बहुत बढ़ी है, P 450, question number 8 आपके सामने, किसके detoxification कौन करता है, किसका lipid drugs और other harmful compound होता है, उनका कहां पर, endoplasmic reticulum में है, endoplasmic reticulum में है, तो यहां पर जो है correct answer क्या से लगएगा, बताएगा फटरफट से 8 के पी से क्या लगने वाल है दोस्तों, बताओ, question number 8 के पी से क्या लग होगे, बहुत बहुत बढ़ी है, तो सभी का आंसर सही आने चाहिए, D is correct answer, क्या है दोस्तों, D is correct answer, यहां पर जो है, cytokrom P450 जो है, वो correct answer, यह detoxification का काम करता है, D is correct answer, आयो हो, कि समझ बारा, question number 9, which of the following time of, sorry, which of the following is a type of placenta found in human, जी आ, कोटी लेंटरी, बहुत ही बड़ी है कुशन है, D option आपके सामने देख लिजीगा, कोटी लेंटरी, ठीक है, तो किस प्रका का होता है, इस प्रका से placenta होता है, आपने सभीन देखोंगा, ठीक है, इस प्रका से placenta, यहां पर umbilical code, और यहां पर बच्चा, बेबी, ठीक है, तो इसे साफ से बच्चे जुड़े होते हैं, यहां पर आप देख वाएंगे, तो यह डिस्क की समान लगता है, डिस्क को ideal होता है, करेक्ट आंसर क्या साल आजएगा दोस्तों, A is correct answer, ठीक है, समझ में आगया, नहीं आए था, कोई बात नहीं, आगे आता रहेगा, एक्जाम सारे क्यूसन को समझ में आते नहीं, लेकिन हमारे साथ जुड़े रहें, हो सकता है कि 95% क्यूसन आपको इन क्लासिज में, पीजे क्यूसन बेंक में, और मोडल पेपर में, कवर करवाद है, विच अपर फॉलॉएंग इस इन्रमोस्ट लेयर ऑफ धूमन आई, हूमन आई की इन्रमोस्ट लेयर कौन सी है, तो आइनडोमी फीजियोलोजी चल रही अभी, उसके बाद में जो है, अभी कम्यूनिटी आएगी, बहुत बढ़ी है, बहुत बढ़ी है, जिसके सही हुए अच्छी बात है, जिसके नही हुए वो भी सीखें, कोई बात नहीं हो जाएंगी, तो यहाँ पर जो है, दस क्यूसन औरी हो चुके हैं, आपके कितने सही हुए, जल्दी से जल्दी जल्दी, देख लो पीछे कोपी में, जो भी नए साथ ही जोड़े, उनको बदा दो अपनी कोपी ले लो, एक से सो तक मार्किंग कर दो, और परते क्यूसन का आंसवर देते जाओ, आपके अकोड़िंग आंसवर देदो, जो इधर लिख दो कि भाएं मी लिख दो और झाले कवोणरे कोपी लिग दो और मढ़ी कोच भी लिख दो इधर क्लास लिख दो कोच भी लिख दो ठीक है? यदि दोनों मेच खरते हैं रइत खरागा दो दोनों मैच怎么 Rain बहुत बढ़ी कुछ लोग हों कि 10 में से 9 हुए, कुछ की 3 हुए, कोई बात नहीं, चलिए, जन्होंने भी अभी कोपीपन नहीं उठा है, अभी उठा लीजिए, ठीक है, ग्यारा से आप काउंटिंग सुरू कर लो, और जैसे ही क्लास कतम होती ही, पहले 10 देख लेना, बहुत बढ़ी है, कोई भी एक पैसंट है, उसको अनाफायलेटिक रियक्षिन, मतलब इस परकार के कोई अलर्जी होती है, और उसके पास में आपिनेपरीन ऑटो इंजेक्टर है, ठीक है, एक एपिनेफरीन एडिनलीन का ऑटो इंजेक्टर आता है, वट दिस फॉस्ट एक् पर आपके पास में जो है, अपिनेफरीन ओटो इंजेक्टर है, तो आपको पहला एक्सन किया लेंगे, 9001 पर कॉल करेंगे, अड्मिस्टिद आपिनेफरीन ओटो इंजेक्टर, गिव देम एंटी हिस्टामिन, वेट-टो-ची शिंटम वसें, मतलब शिंटम जो हे उनको और बुरा होने के लिए मतलब पैसेंट की और आलफ कराब होने के लिए आप वेट करेंगी तो ऐसा तो कभी करना ही नहीं है ठीक हेh इंसानियेट को नापते भी नहीं करते लो और नाइं ये कॉल करना है नहीं, एंटी इस्टरमीन देता है, जब auto injector अवेलबल है, तो आपको जो है, auto injector जो है, वो patient को देना है, correct answer किया चला ज़िए दोस्तों, भी, बहुत बड़ी है, सभी के एकदम से यह answer आ रहे, very good, next question की और बढ़ते हैं, जो भी model paper होंगे न, उनके answer इस प्रकात से नीचे द what is the most important immediate action, बहुत बड़ी, community health nursing के एकुछन है, जो की सीधे एक्जाम में चपने लाइग, ठीक के एनड़ा में फीजियोलोजी होगी, अब community चल रही थी, during first aid, आप first aid दे रहे है किसी को, एक पैसेंट है, विक्टिम है, जो की severe, severe conditional life-threatening bleeding हो उरी है उसको, तो first, आप immediate action क्या तो ये सारी चीजे बात में करनी है, जब भी bleeding, severe bleeding होती है, तो आपने को bleeding रोकना जो है, वो सबसे पहला कान रहता है, क्योंकि वो काम नहीं करेंगे, तो जो है, पैसेंट को जब तक आपन जो है, इसको ambulance बगेरा को बुलाएंगे, तब तक पैसेंट जो है, हाइपो वाल्म shock में जा सकता है, हाइपो वाल्मिक शोक में जाने से bleeding को जो है, रोकना के लिए अपन जो है, डारेक्ट प्रेसर देंगे, कहां पर wound पर, तो करेक्टर आपसो चला जएगा, तो उस तो एकदम सही आनसर है, सभी के, कॉपी में लिखते जाएगा, ठीक है, क्यूसन नमर थर् epidemiological framework लेगर, तो वो जो है, कौन सी सबसे पहले focus रहेगा उसका, ठीक है, interviewing healthcare professional concerning community, यानि कि, interview लेगी कि, इसकी healthcare professional की, जो concern करता है, community से, research finding from epidemiological studies, research find करेगी गया, learning about the health and, health of the community population, community population के, जो है, उसकी health को learn करेगी, या discovering group among the community, resident who are most at risk, बहुत बढ़ी है, जब बहुत बढ़ी है, ज प्रकास से assign की जाती है, तो वो जो है, हमेशा high risk, जो group होते है, उन पर सबसे पहले focus रहता है, उसका, discover करती है, group among the community, community के बीच में, जो group है, residents है, जो, उन में, जो है, कौन सा most risk पर है, ठीक है, तो करेक्टान से चला जाएगा, दोसमां, इसका D, आपका अनुसार आपने क् कमेंट बोक्स में बता दीजी का, बहुत बढ़ी है, कोई बात नहीं, अगले question सही होगा, tension लेने के जूट नहीं, question number 14, when assessing a community by using structural and functional framework, यहाँ पर पीछे क्या था, कौन सा framework था, epidemiological framework था था, यहाँ पर जो है, functional और structural framework लेर के जारी है, assess करती है community को, the nurse recognize that all communities must, बहुत बढ़ी ह करती है कि सभी community जो है, वो कैसे होनी चाहिए, address financial need to resistant, engage the function that can be measured, provide for socialization and sense of identity, या require that public safety is structure built, तो उनको जो है, nurse जो है, वो क्या finding करती है, इसमें ठीक है, तो correct answer क्या जाएगा, बताएगा, question number 14 का सही answer क्या रहेगा, आपके answer, बताएगे का, comment box में, सभी लोग एक बढ़ वीडिय क्लास लंबी चल सकती है, लेकिन exam से पहले वाला exam की feeling आपको दिला के छोड़ूँगा, यह है मेरी guarantee, बहुत ही बढ़िया, अपनी कोपी में क्या लग दिया है, वो मेरे को बता नहीं, लेकिन मैं बदाता हूँ, इसका सही answer है, कि उसको जो है, जो भी नर्स होती है, वो functional औ करवाती क्या socialization and sense of identity, ठीक है, sense of identity और socialization की जो है, वहाँ पर provide करवाती है, correct time सब चला जगा C, दोस्तों, next question, question number 50, if an infant has not been immunized with, यनि की आपके जो है, अगला question, यह भी जो है, community का है, if an infant has not been immunized with BCG vaccine, at worth, or with DPT vaccine, then, बहुत बढ़िया question है, एक infant जो है, वो BCG या DPT vaccine नहीं लिया उसने, तो वो जो है, उसको अपन क्या करेंगे, ठीक है, these should be avoided, इसको avoid कर तो कोई दिकर नहीं है, these should be given at the age of 5 years, 5 साल तक दे सकते हैं, these can be given anytime up to age of 1 year, एक साल के बच्चे को जो है, अपन दे सकते हैं, दोनों vaccine, या बोथ BCG and DPT 1 vaccine given, with DPT 2nd, DPT 3rd के साथ में दे सकते हैं, तो ज एक साल के बाद भी देते हैं, तो एक साल के बाद भी देते हैं, तो यहाँ पर जो है, these can be given anytime up to 1 year of age, ठीक है, कोई दिकर नहीं है, आपने add birth नहीं दिये, तो एक साल तक आपको दे सकते हैं, तो एक साल तक आपको दे सकते हैं, तो करेक्ट आंसर चला जाएगा, दोस्तों, 4557, इस प्रकास से बहुत ही जबर्स क्यूसन आपको मिलेंगे, subject wise रहने वाली है, एक 1000 MC क्यूस रहने वाले हैं, most important, इसके साथ 600 क्यूसन जो old paper है, ESIC के पुराने old paper, उसके वो आपको फ्रीम मिलेंगे, इस क्यूसन में की रेट है 209, फ्रीम है old paper मिलेंगे, और इसके साथ स मिलेंगे, आपको हमें साथ बजी मॉडल पेपर मिलेंगे, 96946.4227, आज ही खरीद लीजिए ठीक, बहुत सारे लोगों ने इसका फाइदा उठा लिया, आप भी करिए, to encourage community participation, what should a nurse do, बहुत जबरस क्यूसन है, community के क्यूसन है, कि encourage community, जो भी अबन जो है, कोई भी nurse है, वो डिफर टू, डॉक्टर फॉर प्रेस्किप्शन, डॉक्टर देगा तो आएगा क्या, encourage sponsorship with program, program के सोहे, उसकी sponsorship करनी चाहिए, listen when people relate their problem, people जो है, वो रिलेट करते है, अपनी problem बताते है, तो इसको सोहे, जान से सुनना चाहिए, बिल्कुल, क्या रहेगा सही आँसर पताईगा प्रफट, civic organization से नहीं आएगे, डॉक्टर की prescription से थोड़ी आएगे, डॉक्टर ऐसे लिखे है, कि दो टाइम आपको आना BD लिख दिया, कि जैसे कोई भी है, जैसे विकास है, उसको दो टाइम आना है, तो यहाँ पर परसी पे लिख देगा, कि विकास BD, ऐसे थोड़ी है जैसे का BD, ठीक है, जैसे के लिखे है, एंट्रेज से स्पोंसर्शिप, इस स्पोंसर्शिप भी नहीं आते, बंदे हमें सा जो है, लोग जो कम्यूलिटी के होते हैं, वो हमें सा उनकी प्रोब्लम सुनते हैं, आपना आराम से ध्यान से, उसकी solve करते हैं, तभी आते हैं, तभी उनका participation बढ़ता है, तो correct answer, listen, when people relate their problem, correct answer, D चला जाएगा, दोस्तों, D, D is correct answer, चलिए, next question, कुछ दो जो है, आसरे हैं कि विकास BD, बहुत बढ़ी है, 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 इस में से जो है, कौनसी लाइव अ इंजेक्टेबल पॉलियो वैक्सिन, तो B और C में सा आंसर देना, फटापट से बते कोन से रहना मला है, चलिए, OPV होती है, यह होती है, लाइव, कौनसी, OPV is लाइव, तो यहाँ पर 7, OPV रहती है, और correct answer चला जाएगा, दोस्तों, साल्क, साल्क जो है, एक किल्ट वैक्स इसमें से कौन सी study में जो है आपन पता कर सकते हैं relative risk of disease डिजीज का जो relative risk करेता है उसका पता कहां से कौन सी study सी कर सकते है case study, cohort study, case control study या experimental study बहुत ही बड़ी है जब भी relation ग्याद करते हैं तो आपर cohort का प्रयोग किया जाता है पुरानी classes में आपको बता रखा है, नहीं पता है तो आज देख लिजे cohort study आएगे जहां पर relation लिखाएगा ठीक है, तो B is correct answer क्या दोस्तों? B is correct answer, चले, question number 19, 20 होती मैं आपको पूछूँगा कि इतना सही हो रहा है which vaccine is contraindicated during pregnancy? बहुत ही अच्छा question है pregnancy के दोरान कौन सी vaccine जो है contraindicated है, answer अपनी copy में और comment box में देते जाएगा फटापट से चाहिए, चाहिए answer रूबेला जाने वाला है, क्योंकि आपर congenital rubella syndrome होने के chances रहते है जब भी congenital rubella syndrome, यह जो है, conceive करने से तीन मन्त पहले और पूरी pregnancy में जो है rubella नहीं दिया जाता और सबसे ज़्यादा जो information होने के सांचेज रहते है, infection के वो आपके second trimester में रहते है, याद रखना, congenital CRS, congenital rubella syndrome होने की वज़े से rubella vaccine, वैसे तो all live vaccine contraindicator होते हैं, लेकिन mostly बात करें, तो absolute contraindication की बात करें, तो यहाँ पर rubella रहता है, correct answer एच चला जाएगा, आपने क्या लेका बता जीगा, next question, what is the main purpose of sentinelized surveillance, बहुत ही बढ़ी है, तो sentinel surveillance जो होता है, उसका क्या उदेश यह होता है, क्या purpose होता है, to find out the total number of cases, सारे जो है, total number of cases को जो है, find करना, for intervention of therapeutics, therapeutics को intervention के लिए, to depict natural history of disease, natural history का पता लगाना, यह prevention of sentinel piles, बहुत बढ़ी है, कॉंसर से यह answer देगा, बढ़ा ही, sentinelized surveillance बहुत ही अच्छा क्यूसन है, बहुत ही ज़्यादा exam से कई बार पूछा हो, ठीक है, sentinelized surveillance से related verbally बता रहा हूँ, जो आपके सामने है, इस सारी चीज़े important है, तो आप ज्यान से सुने भी और ज्यान से देखें भी और protection का अंसर और video को like करते हैं, आपने आपको confident ज़रूप लिए ठीक है, ठीक है, प्रिलेंस का मतलब होता है, new plus old सारे basis, ठीक है, तो incidence और प्लिवेंस का सभी का पता करने के लिए sentinel surveillance का है, जो उप्योग किया जाता, एगला question, what is the purpose of adding citrate in oral rehydration solution, या ORS जो होता है न, ORS, उसमें citrate का use क्यों देख, उसको citrate को क्यों add किया जाता, इस सही आशर बताना आपको, improve sodium chloride absorption, sodium chloride, NACL का absorption बढ़ने के लिए, correct acidosis, acidosis को correct अरने के लिए, increase self-life, self-life को बढ़ने के लिए, या increase glucose absorption, glucose के absorption को बढ़ने के लिए, फटबर चांसर जो है, comment box में भी दीजीगा, और अपने copy मिलेगे, फटबर comment box में तो आप सभी को देना ही जाए, इसके साथ ये पूरा paper जो है, P.J. Laksay Classes Telegram Channel में मिल सकता है, मिल सकता है, ठीक है, गारंटी नहीं, लेकिन गारंटी तो है, model paper के रूप में आप लेते हैं, तो गारंटी है, ठीक है, P.J. Laksay Classes Telegram Channel में काफी सारे पुराने paper हमने दे रहे हैं, लेकिन आप यदि 9694654557 इस पर WhatsApp मेंसेज करके मांगोगे, आपको ऐसे 10 exam के paper मिल जाएंगे, मतलब यह हमने खुद ने बनाई हुए, ठीक है, इसके साथ साथ P.J. Cushan Bank को भी आज ही करी लीजिगा, और old paper में आपको P.J. Cushan Bank के साथ में फ्री में दे दूगा, और model paper यह जो है, यह अलग से मिलेंगे, 140 रुपे, चले, तो इसका सही आंसर आप सभी ने एकदम सही लिगा, कुछ लोग गलत जा रहे हैं, मैं आप बता तो increased self-life के लिए, self-life जो होती है न, ORS के उसको बढ़ाने के लिए citrate का use किया जाता, कुछ लोग बता रहे हैं, सुआद के लिए नहीं, ठीक है, करेक्टरा सबस्वाद C चला जाएगा, अगला क्यूसन, क्यूसन नमरr 22, What is the absolute contraindication of pertussis vaccine, जो होती है, वो किसमे नहीं दी जाती है, डाइरिया में नहीं दी जाती है, इसको एक और नाम से जानते है, 100 days cough, और इसको एक और नाम से जानते, whooping cough, यह खतरनाक होती है, कि पसलिया तूट जाती है, आदमी के इतनी खतरनाक खांसी आती है, तो यहाँ पर जो है, absolute contraindication of the pertussis vaccine, then we have to rate it, right is convulsion, ठीक है, convulsion के percent में हमेशा pertussis की vaccine कभी भी नहीं दी जाती, ठीक है, convulsion is correct answer, समझवागे दोस्तों, D is correct answer, next question के और बढ़ दा है, question number 23, how much chlorine will be available after fresh preparing of bleach, यह भी community का question है, क्लोरीन कितना जो है, अवेलेबल रहता है, कब after fresh preparing of bleach, bleach जो है, freshly prepared होने के बाद में, वहाँ पर क्लोरीन कितना रहता है, ठीक है, 20, 30, 33 या 40 percent, फटा बड़ से answer दीजीगा, comment box में इतने चोटे question का answer, आपको फटा बड़ से copy में लेगना है, त transmission, बहुत ही जबरस क्यूसन है, इस में से जो है, isolation किस में जरूरी नहीं है, तो isolation हमें सा आपकी communicable disease होती होती है, उनमें होता है, तो measles है, mum says chicken box तो है, लेकिन tetanus जो है, यह वैसे communicable भी नहीं है, और इसका जो है, isolation की भी इसमें आप सिकता, यह D is correct transfer, आप सभी को बता होग बहुत बढ़िया है, तो अनपर से आपको पता होगा लगे वह से, अब सारे लोग कोपी में आपना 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 लिगी एगा, और जो है, comment box में लिगिए, पट आपर से एक बार वीडियो को लाइक कर तो आपना आपको पॉन्पिड़ेट कर दीजिगा, सही आपी में आ टॉक्सिक वैक्सिंट और सब्सक्राइब स्क्लाइब हो मैं टॉक्सिक सॉखे एक न्हीं सब्जेक्ट ऐका हो हंडेड dosto तो पड़ाबर जो है, आपने क्या लेगा, वह आपने है, आपने है, आपने हसाब से देख लिजीगा, और मिलान के लिजीगा, अगला इस प्रकार के जो डिसिंफेक्शन होता है, उसको क्या कहते है, इस्टरलाइजेशन कहते है, वैसे डिसिंफेक्शन लिगा तो इस्टरलाइजेशन हो गए नहीं, क्या कंकरेंट होता है, या टर्मिनल होता है, या प्रिकरेंट, कंकरेंट और टर्मिनल तो सबसे लास्ट में जो किया था उसको कहते है अब concurrent or pre-current का ख्या मतलब जब भी कोई procedure चलता है उसके साथ-साथ अपन जो है जैसे water का chlorination अपन जैसे पाने पी रहे हैं उस टाइम कर दिया लोटे में कर दिया ऐसा concurrent होता लेकिन pre जो है बहुत बड़े इस तरह पर और routinely जो किया जाता उसको pre-current disinfection क बहुत बड़े क्यों से ओल और पाउडर जो है वो किसके द्वारा इस्टिलाइज किया जाए ओल एंड पाउडर आर इस्टिलाइजड बाई तो करक्ट आंसों किया जाएगा ओटो क्लेविंग माइक्रोवेविंग हाइडो क्लेविंग या hot air oven क्या अंसर जाएगा जो है काम है लिया जाता क्या hot air oven ठीक है डी इस करक्ट आंसों नेक्स क्यों पर बड़े किसों नुबर 29 विच अब फॉलविंग इस यूज तो टेस्ट आफिसेंसी ऑफ इस्टिलाइज करता है उसकी एफिसेंसी कितनी है इसको फाइंड आउट करने के लिए इसका टेस्ट करने के लिए कौन से बेक्टिरिया का यूज किया जाता है फटाफर से आंसोर कमेंट बॉक्स में और अपनी कॉपी में लिखते जाओ ठीक क्या आंसोर जाएगा फटाफर से बताइगा बैसिलस और सब्टिलिस क्लोश्टेडियम टिटैनी बैसिलस प्यूमिलस या बैसिलस इस्टिरो थर्मो फिलस बहुत बड़ी है तो सही आंसर C जाएगा ठीकर बैसिलस इस्टिरो थर्मो फिलस करेक्ट आंसर C जब भी जो है इस्टरलाइजेशन जो किया जाता है आपके औरोकलेव के द्वारा उसकी एफिसियनसी गयाद करने के लिए बैसिलस इस्टरलो थर्मो फिलस का यूज किया जाता सही आंसर C जाएगा ठीकर और तीसमें की उसन उसके बाद में मैं पूछूँगा तीसमें से आपके साही कितने है की ठीकर Communicability of disease is assessed बाहिए बहुत ही जब वरस की उसन है ये भी Communicability जो है disease की वो किसके द्वारा assess की जाते है secondary attack rate, generation time, serial interval या incubation period यानि कि कोई भी बिमारी है उसकी Communicability का मतलब क्या होता है वो जो फैलती है ना उसकी जो मतलब Communicability फैलने की जो ख्षमता है उसको अपन कैसे assess करते है ठीक है secondary attack rate किसे secondary attack rate और जिसने भी अभी तक क्लास अभी नहीं नहीं जोइन करें वो बता दूँ आगे 70 क्यूसन और होने वाले तो आपने आपको assess कर सकते है कोपी में लिखते जाएगा अनसवर ठीक है 30 मैं से आपके कितने हुए कुछ लोग 25 बता रहें कुछ बता रहें 15 कुछ के 28 कुछ के 29 बहुत जबर्दस वेरी गुड़ तो यह 29 बाड़े 28 बाड़े हैं हमारे classes में लगातार जुड़े हुए और ऐसे ही तैयारी करते जाएंगे तो एक दिन 100 में से 100 भी लेके आएंगे कहां पर ESIC, DSP, RRB, SGPG इसके लिए आपको P.J. Q. S. Bank को भी खरीदना पड़ेगा जो की बहुत ही जबर्दस रहने वाल 969465455557 इस पर WhatsApp मेंसेज कर देना आज ही मिल जाएगी 299 रुपे P.J. Q. S. Bank, RRB, MCQ प्लस आपको old paper जो है, वो फिरी में मिल जाएगा old paper 10, ठीक है, जहाँ पर 600 questions रहे हैं, इसके साथ साथ यह आप test series लेना चाहते हैं, test series इसको model paper 10 मिलेंगे आपको आज की जैसे paper मिलेंगे, अभी दो subject clear हो गए अपने, आगे भी सारे subject हैंगे, test series 10 model paper 119 रुपे में तो आज ही अपनी तैयारी को पर्फ है और एक्जाम से ले, 10 एक्जाम दे के देखे हैं कि आपकी जो तैयारी कैसी है, ठीक है, इसके लिए आपको 96946545457 पर वाटसे मेसेज करना पड़े है, यह पड़ा नंबर, आपको अभी screenshot लेगा, अपनी copy में लेग दो और उसके बाद में, जैसे क्लास कदम हो जादी, उसके बाद में WhatsApp मेसेज करना ठीक है, ठीक है, चलेए, नेक्स्ट क्यूसिन के और बढ़े आपन, क्यूसिन नबर 31 आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा है a client who had thoracic surgery, पहुत जबराद, thoracic surgery है, एक लाइन है उसको, ठीक है, client who has had thoracic surgery, जय हाँ, एक client है, जुसको thoracic surgery हुई है, जय हाँ, thoracic surgery, is admitted to the post-anastasia care unit, जय हाँ, PACU में जो है, बढ़ती है, वो, what should the nurse do after the chest tube is attached to a disposable plastic water seal drainage system कोई भी एक पेसेंटेज जिसको thoracic surgery हुई है admit किया गया है PSU में तो nurse क्या करेगी किसके बाद में मतलब nurse जो है उस chest tube attached करेगी disposable plastic के साथ उसके बाद में वो क्या assess करेगी ensure the security of the connection from the client to the drainage unit यानि कि security को ensure करेगी client से drainage system तक जो आपके tube लगी उसकी empty the drainage container and measure the record of amount of once a day container को खाली करेगी एक दिन में कितना जो है output आ रहा है और हमेशा एक बार दिन में verify that there is vigorous bubbling in the weight suction control compartment verify करेगी कि वहाँ पर vigorous ली ने बहुत ज्यादा bubbling हो रही है कहाँ पर weight suction control compartment या check that the fluid level is water seal compartment increased with expiration ये check करेगी कि fluid level जो है compartment का वो increase हो रहा है expiration यागी जब भी स्वाथ छोड़ा उस time तो ये सारे काम जो है doctors के हैं ये जो है security को जो है nurse assist करेगी पैसेंट के जो आपने chest tube लगई है उसकी security पैसेंट से लगा कर connection से लगा कर drainage unit तक जो है वो secure रहना चाहिए कहीं पर जो है leakage नहीं होना चाहिए कहीं पर जो है उसमें खींचाओ नहीं होना चाहिए तो क्रेक्टर हम से क्या चला जाएगा दोस्तों ये चला जाएगा चले next question क्यों बढ़ते हैं सबी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर जाएगा फटाबट से क्लास बहुत लंबी चलने वाली दोस्तों अभी तक 32 question हुए अभी अपने चल रहा है ये आपके medical surgical का portion ठीक है anatomy physiology हो चुकी है अभी जो है medical surgical in MS का चल रहा है which complication is avoided when a nurse administer parental preparation of the potassium slowly and carefully which of the complication avoid की जाती है कौन सी complication को जो है avoid की जा सकती किसके दुबारा जब नर्स जो है parental preparation of potassium potassium slowly लगाती है तो कौन सी complication को है जो रोका जा सकता जिया कहने का मतलब पूछा ये है कि यदि आप potassium को rapidly लेनी fastly लगाते हैं तो कौन सी complication हो सकती ठीक है तो बढ़ाएगे का फटरबर से answer comment box में और अपनी copy में लिग दीजिए का फटरबर से ये exam से पहले वाला exam है आपका पता चलेगा आज कितने number आ रहे है ठीक है जी हां दोस्तों तो slowly लगाते हैं तो वहां पर cardiac arrest आने की संभावना है उसको कम किया जा सकता है क्योंकि ECG में आपने सुना होगा कि hypokalemia, hyperkalemia मतलब potassium जो है वो heart पर बहुत ज़्याद effect करता है तो हमेसा slowly लगाया जाता है ठीक है parental preparation को हमेसा तो correct response पर चला जएगा दोस्तों B ऐसे ही बहुत सारे क्यूसन साब को बोडल पेपर में मिलेंगे आज का पेपर तो ही रहा इसके साथ साथ 10 पेपर मिलेंगी 149 रूपे में ठीक के WhatsApp पर मेसेज कर देना एक्जाम से पहले एक तो आप परक हो जाएगी कि आपको एक्जाम कितने नंबर ला सकते है आप और इसके साथ साथ इन में से क्यूसन बहुत सारे छपने की संभावना सीधे एक्जाम में ठीक तो इसके लिए 149 रूपे लगेंगी मातर 9-6-9-4-6-5-4-5-5-7 इस पर WhatsApp में से गड़ा WhatsApp PDF में सा एक मिलेंगी ठीक है अगला क्यूसन क्यूसन नमर थर्टी तरी इन में पोस्त ओпа पिरिड एफ्टो इस फहरा किया गा क्या है तक चूलिड आ रहा है किसमें नयजगें स्पाइब में धिक है फ्र हाव लॉँह और आएज समैय तक क् इस तइफ बाने नर्स जो है कितने समय तक इसको फाइंड करेगी कि यह नॉर्मल है ठीक है मजलब वहाँ पर गेश्टेक्टमी होई यह तो जाहिर सी बात है नॉर्मल ब्रीडिंग के द्वारा जो वहाँ पर है जो लाइट रेडिस कलर का वहाँ पर आने की पूरी संभावना है किसका ड्रेनेज का ठीक है तो इसके लिए नर्स जो है कब तक इसको नॉर्मल मानेगी ठीक है सही आंसर क्या जाएगा फटरबट से कमेंट बॉक्स में और अपनी कोपी में फटरबट से लिगीएगा सहरा बहुए जो बढहराह Dal sexually से मेडीकल सर्जीघकल चेल रहा है नजाएगा इसलवे सवच्यों इसिक्यरी डिसॉर्ट है डुज अी इसलभी तो इसंप Pretरव किसका क्रॉनिक डिसॉर्डर है और इस्टमा ध्या पर आस्टमा क्या कोच कर सकता है क्रोनिक लंबे समय तक अस्तमा होता थो क्या कोज कर सकता है ठीक क्या कॉंप्लिकेशन हो सकते क्या इसके इसके रासे हर्ट ब्लोगे यह तो तो काड़ दो क्योंकि अस्तमा जो है यह एक प्रकार की स्वांस से लेड़ेड विमारी ठीक है अब पीछे बचा न्यूमोनिया और इंप्लामिशन ओफ दे एरवे तो न्यूमोनिया नहीं होगा अस्तमा से ठीक है अस्तमा का बंदब किया है वहां पर जो है डिफिकल्टी इन द ब्रीधिंग को आपन डिशनिया कहते है लेकि इसी परकार डिशनिया भी होता है इसमें अस्तमा तो इंप्लामिशन ओफ दे होने के बहुत ज्यादा चांसे होते हैं क्रोनिक अस्तमा के पेसेंट पर ठीक है क्रेक्ट आमसर चला जाएगा दोस्तों डी सभी कांसर सही आरे बहुत बढ़ी है अभी आप सीख रहे हो बहुत ही अच्छे से अगला क्यूसन तो आप सब लोगों के लिए खेल है बाए होती है इसमें नाहीं में मैक्सिमम को अ चाँ बड़तो तो इसके तो तो तीन चीजा आप याद मेर रखनी है एक तो आपको याद मेर इसके जो जो कंपोनेंट सोते है वह था है एक होता आई ओपनी ऑय ओपनी एक हो ओध व्रबल रैस पूंस वरर बल रैसप्वॉक और ए मिनमम 3 और मैक्सिमम 15 दी इस करेक्ट आंसर कौंसा दी करेक्ट आंसर जाएगा दी चले अगला क्यूसन एक पैसेंट विद डिष्णिया सुद भी प्लेस्ट इन बहुत बढ़िया क्यूसन है एक पैसेंट है जिसको डिष्णिया है मुझलाब डिफिकल्टी इन ब्रीधिंग स्वांस लिड़ने में दिख्कत आ रही है उसको डिष्णिया की नाम से जाते उसको कौन सी पोजिशन रिखे तांगी उसको स्वांस लिड़ने में कोई दिख्कत ना है ठीक है सिंस पोजिशन सुपाइन पोजिशन और्थोप्रोइक पोजिशन या लिफ्टोटोमी पोज चला जाओं लेगन आपको जो है सीखना है और सारी चीजे जो अपने को कवर करनी है और सारी चीजे कवर करने के लिए पीजे क्यूशन में इंको आज ही करें लिजीगा एक जार मोस्ट इंपोर्टेंट एमसी क्यूश मिलेंगे आपको मातर 299 रूपय में 9694654557 पर वाट्स क्या मतलब होता है कोई भी ब्लेड वैसल लेना इस प्रकात से कहीं से भी पर्मनेंट फूल जाती है उसको अपर एनियूरिज्म कहते है ठीक है इसका मोस्ट कॉमन कॉश कॉश है ट्रॉमा मारफल सिंड्रॉप अथेरोस्कलोरोसिस या सेफलेस तो यहां पर ट्रॉमा और से सेफलेस का तो कोई मतलब भी नहीं सेफलेस तो एस्टीड है नाई मारफल सिंड्रॉप तो अथेरोस्कलोरोसिस के द्वारा जो है मोस्ट कॉमन कॉश है यह आपके एयोटिक अनियूरिज्म का सी है सीज करेक्ट नासु ठीक है चले क्यूसर नमर्स सेवंट थर्टी है मैं मैं गॉल आई इक युट्व अनिर हुटालेस बहुत यह बढ़ी एक उसनघ है मैं कॉल कि आया एक इकूट्व उडोमेरोनेेफटिस का ठीक है एक्करेस करने करने के लिए, increase high protein intake, high protein intake करने के लिए, maintain fluid balance, या teach intermittent urine catheterization, तो जब भी बात करें, treatment का, मुख्योदेशी क्या रहता है, तो maintain body fluid balance, ठीक, correct answer C चला जाएगा, क्योंकि यापर जो kidney की बिमारी है, तो kidney fluid और electrolyte को balance को करती है, तो इसका शही आंसर भी C जाएगा, fluid balance को, correct answer C, immediate treatment of dog bite, बहुत बढ़िया क्यों सन है, 39 क्यों सन है, immediate treatment क्या रहेगा, dog bite का, hospitalized करेंगे, application of antiseptic, antiseptic देंगे, wash the wound with soap and water, या suturing करेंगे, suturing तो अपने को करनी नहीं है, कभी पुछा जाए, तो dog bite में सुधरिंग नहीं करनी है, यह C आपको याद मरखने है, जब भी dog bite हो, वहाँ पर लगातार soap and water से लगातार 15 से 20 मिनिट तक उसको tap water में धोते रहेंगे, तो C is correct answer, क्या है, C is correct answer, सभी के एकदम सही answer आए, क्यूसर नबर 40, अब मैं 40 के बाद आपको पुछूँ का कितना सजी हो रहे है, ठीक है, आप अपने हैसाब से तयार है, तो डोज आप लिगनोकेन यूज़ एज एज लोकल एनस्थेटिक इन रिपेर आप एपिसियोटोमी वूंट, यह सर्जीरिकल का क्यूसर ना, सर्जीरिकल नसिंग का, दोज पूछी कि यह किसकी लिगनोकेन की, ठीक है, आप कोई भी एपिसियोटोमी कर रहे हैं, तो लोकल एनस्थेटिक एजेंट के रूप में, लिगनोकेन का यूज कर रहे हैं, तो उसकी डोज कैसी रहेगी, ठीक, 5%, 1%, 10%, या फिर जो है आपकी, 0.5%, बहुत बढ़ी, तो और सही आंसर जो जाएगा, वो जाएगा आपकी, 1% 5 ml, ठीक है, यह डोज है, और यह आपकी कंसंटेशन है, 1% 5 ml, इस करेक्ट आंसर, भी इस क लेकिन यहापर आपको फॉस्ट एक्टिंग एंटिकूगलेंट के बारे में बताना है, हिपरिन, वारफेरिन, वीटामिन के या हिरूदीन, बहुत बढ़ी है, सभी के एकदम सही आंसर आणजे, वैसे बताएगा, चारीस में से कितना स्कोर हो रहा है, वाट इस स्कोर, चा लगातर हमार साथ जोटे, बहुत बढ़ी है, वैरिगूट, तो सही आंसर इसका भी जाएगा, ए, क्या जाएगा, एपरिन is correct answer, ए is correct answer, next question के और बड़ते है, question number 42, लंबी क्लास से लेगी, दोस्तों, अच्छे से बैट रहे हैं, क्लास में, चलिए तो community complete, यानिकि end of physiology, community health nursing, और medical surgical, यह सारी complete हो चुकिए, अब यह अगला क्यूशन जो है, वो pediatrics nursing का, ठीक है, moral reflex disappear by the age of, moral reflex जो होता है, वो कब disappear होता है, ठीक है, moral reflex होता क्या है, उसके बारे में भी अबन जो है, डीटेल में आगे की classes में बात करते रहेंगे, चार वीक पर यह होगा, एक year पर होगा, छे मंत पề होगा है, यह थीन मंत पे होगा, सभी लोग answers रेजी के comment box में, सभी लोग लाइक कर दीगें किरा here, वीडियो कट तो लाइक अपर फटा फट से मैं आपको time दे एखी लाइक कर दो सारे लोग, comment कर दो, share कर दो, subscribe कर दो, ठीक है? नए होता है. जल्दी करो time बहुत, जो है, कीमती है हो ना, exam सरपे हैं और तैयारी को अपन को जो है, बहुत ज्यादा अच्छे से करनी हो गी, ठीक है? तो moral reflex जो गायब होता है, disappear होता है, वो D is correct answer, तीन मन्त पे हो जाता है, ठीक है? याद रखना, moral reflex, high protein diet is recommended, recommended in following except, बहुत जबर discussion, इस message जो है, किसको छोड़गे, जो high protein diet को जो है, अपन recommend करते है, ठीक है? कौन सी बिमारी को छोड़गे? नेफरोटिक सिंड्रॉम, क्वासियोर कर, marasmus, acute glomerulonephritis, बहुत बढ़ी है क्वासियोर कर, तो यह पर जो है, protein और energy की कमी है, तो यहाँ पर दे सकते है, marasmus में भी दे सकते है, protein नेफरोटिक सिंड्रॉम में दे सकते है, लेकिन acute glomerulonephritis में जो है, मिसा protein जो होती है, इसको रेजिस्ट किया जाता है, ठीक है, तो D इस करेक्ता है, इसमें भी D जाने वाला, इससा है answer, ठीक ह अगला question, congestive cardiac failure में भी treated with the following except, बहुत बढ़ी है, इस में से जो है, congestive, जो आपके heart failure या congestive cardiac failure होता है, उसको किसके द्वारा ट्रीटर नहीं किया जा सकता, lots of fluid, diuretics, oxygen, digitalis, बहुत बढ़ी है, यह तो drug of choice होगी, ठीक है, तो यहाँ पर diuretic भी देते है, digital भी देते हैं, oxygen भी lots of fluid, ज्यादा fluid नहीं देना, वहाँ पर fluid overload होने की chances है, क्योंकि heart failure हो चुका है, वहाँ पर pump नहीं कर पा रहा है, so lots of fluid is not a treatment of choice for the cardiac failure, ठीक है, correct answer is, correct answer, चले, next question, question number 45, man clinical symptom of the hytale harnia, बहुत ही अच्छा क्यूसन है, hytale harnia का man clinical symptom क्या रहता है, heartburn, vomiting, pan in iguanal area, या burning, mikturation, so mikturation से इसका कोई मतलब भी नहीं है, ठीक है, लिए राटा दो, iguanal area कोई मतलब नहीं, vomiting भी नहीं होती है, heartburn is correct answer, ठीक है, A is correct answer, दोस्तों, जब भी man clinical symptom of hytale harnia, पूछा जाए, तो यहाँ पर आपको heartburn ही जाना है, ठीक है, heartburn is correct answer, एगला क्यूसन, क्यूसन 46 समझ भार रहे हैं क्या यार एक वार बताऊ हूँ, कैसी लेगरी एक वार सारे लोग बताऊ, मैं रोपर आप अपर, आप सभी की कमेंट को देखने के लिए क्यास बहुत बधिया लगई है बढ़िया लग रहे है घयारी, ऑर बताई किमेंक इसकी क्लास क्यूसे टारी है इसके साह साथ कितने यह तो बस टेलर है दोस्तों एक्चुल चीजे तो वहां पर है यह देख लो ऐसा टेलर है तो पिर पिक्चर कैसी होगी ठीक है पीजे को आज ही गरी ते इस वाट्सप नंबर पर मुझे मेसेज करें इसके लिए आज हो रहे है न वैसे ही पाना चाहते है तो एक सो औने चास रूपए में आप आ सकते हैं इसके लिए आपको वाट्सप मेसेज करना पड़े है जो है एक बार स्क्रिंसौर ले लो गौपी कर İler Wherever दखके है झाममने एक्षप डुके में करतू है लेकर नंबर भी आप में स्क्रिंसौर ले लेके जयसे क्लास काता है और मश्राफ वे मेंसेज कर देना कि मुजह चीजले जो भी क्यूसन पैंग चाहिए इसे जो बीं मिल्ट पैप्र चीज़े वो आपको हमारी टीम हाथ आथ पोए आधर प्वाइड तो यह नमबर है 96946454567 आगे बढ़ें बट बढ्ट बड़ी है सभी को समझ बा रहे है चले, तो हाइटल हानिया वाला हो गया, अगला क्यूसन है, which of the following is not a first-line anti-tuberculous drug, एडिटी कौन से नहीं है, first-line कौन से नहीं है, तो ICO niacid होती है, refurbation होती है, ethambutyl होती है, इसके साथ साथ एक और होती है, pyrogenabate भी होती है, और ethambutyl, ठीक है, यह सारी होती है, लेकिन cyclosporine नह से आपको याद होती है, refurbation, isoniazid, pyrogenamide, ethambutyl, streptomycin, यह पांच जो है, first-line ATT drugs होती है, anti-tubercular drug होती है, ठीक है, पांच होती है, अगला क्यूसन, सारी चीजे बताऊंगा, क्योंने बताऊंगा, सब वह चीजे बताईगी, जोगी एक्जामें आएगी, man clinical symptom of open-angle glucoma, बहुत ग्लुकोमा क्या होता है, IUP का बढ़ना, intra-ocular pressure का ज्यादा बढ़ जाना, और यह जो है, नॉर्मल होता, 12-21 या 9-21 भी मांते, इससे ज्यादा होता, तो अपन उसको ग्लुकोमा की बिमारी मांते है, तो यहाँ पर पुछा गया, कि open-angle glucoma, जो है, यह इसका man clinical feature क्या है, दोनों ऐसे क्तरनाकों सा होता पुछा जाए, तो अमेश्ता जो है, तो अमेश्ता चोई, angle closer, जो खतरनाको है, तो यहाँ पर चोई, constant blood vision होगा गया, impaired of peripheral vision होगा गया, sudden complete loss of vision होगा गया, sudden attack of acute pan होगा, तो यह और यह ग्रांपने घ्रेट पर अपने इंगर, आपन इपर आंस इंफ्लमेटरी डिजीज ऑफ द आई के जो है टेटमेंट में कामें ली जाती है एक्टिटाजॉलमाइट एड्रोपीन, कॉर्टीसोन या फिलोकार्टी बहुत बढ़ी है कॉन सांस्व रहेगा फरवर से दो दो इंफ्लमेटरी डिजीज के जाती है कॉर्टीसोन, कॉर्टिसोन is correct hem C ª ser. 59 सांस्ति 어렵 How का इंफ्लमेटरी डिजीजちらि जाता है सांस्ति डिजीज गफ इंपरशांशोन, में काण सांस्ति डिजीज जाता लिए ॉतरय does one बढ़ाब में क której जाते है ब्लुगो कार्टिकोट को जो है कभी यूज में नहीं लेते हैं, यह इस करेक्ट आंसर, उननेंचास में क्यूशन का आंसर होगा है, चले, आदा क्यूशन पेपर होने वाला है, तो आदा क्यूशन पेपर हो गया है, मुझे लगता है लोगों को जो है, थोड़ी सी अब जो जो है, जो है, लंबी हो रहे है क्लास आप सब लोगों के लिए, तो क्या करा है दोस्तों बताओ, कंटीनियू रखे या अदब जो है, वो कल की क्लास में करते हैं, अब जो है, आगे ओबीजी रहेगी, गायनिक, ओबीजी, इसके साथ साथ रिचर्स, मैनेजमेंट, और इसके साथ साथ जिदने भी सारे सब्जेक्ट जो बचे हुए, वो पचास क्यूशन हैं, तो उसको आपन कल की क्लास में डील करेंगे, ठीक है, सारे साथ ही, कल भी इस और कोई भी दुखड़ा वहाँ पर मत सुना ना, इस वोट्सापर मेसेज सिर्फ आप फीजे क्यूशन बैंक, और मोडल पेपर के लिए करेंगे, ठीक है, मेरे टीम आपको दो मिनिट में अवैलेबल करवागी, इस पर आपको मिलेगी क्यूशन बैंक, ठीक है, क्यूशन और क्यूशन बैंक के साथ में फिरी है, यदि आप क्यूसन में के साथ में पर में भी दे दूंगा, लेकिन अउल्ली बैंक चहिए तो 59 रूपीज और इसके साथ मोडल पेपर, जो कि आज की अपने क्यूसन बैंक ऐसे पर रहने बही है बहुत जबर दस मिलेंगे, आपको से पहले 10 एक्जाम देंगे आप 109 चास्त्रों पहले तो जो भी चाहिए आपको WhatsApp पर मेसेज कर देना आज ही कर देना WhatsApp ठीक है 969-654-222 चाहिए तो कैसी लगी आज की क्लास का मेड़ बॉक्स मत है अब आज बसक्राइब कर लेने क्योंकि आपको अलड़ी के नर्सिंग और परमेडिकली की सभी बरतियों की निउस के साथ फ्रियो आपको तैयरी भी कर रहा रहे हैं और जो है